Hello everyone, welcome to Topper Brains. आज हम लोग पोइट्री सेक्शन से एक बहुत ही famous poem by William Wordsworth के द्वारा, वो है Solitary Reaper, इसको हम लोग आज पढ़ेंगे और समझेंगे Solitary Reaper क्या है। फेमस पोएट है Williams Wordsworth, जो अपने रोमांटिक पोएम्स के लिए जाने जाते हैं। तो सन 1805 में ये Solitary Reaper को लिखा गया था Williams Wordsworth के द्वारा। और ये Solitary Reaper जो पोएम है ये <clears throat> एक बैले है, ठीक है। जिस तरह सोनेट होता है उस तरह ये बैले है, बैले के फॉर्म में है, ये लिखा गया है। तो बैले वैसे पोएम को कहा जाता है जिसमें एक स्टोरी को पोएम के फॉर्म में बताया जाता है और पोएम जो है थोड़ा लंबा होता है और वो हम लोग पहले से बता नहीं सकते हैं कि कितना लंबा हो सकता है, वो पोएट पे डिपेंड करता है। सिचुएशन के अनुसार पोएट जो है वो उसको लिखते जाता है, उसे पहले से पता नहीं होता है कि वो कितने लाइंस का हो सकता है। जिस तरह सोनेट में हम लोगों को पता होता है कि सोनेट जो होता है वो 14 लाइंस का ही होता है, ठीक है। तो ये बैले के फॉर्म में है, एक स्टोरी बताया गया है पोएम, पोएट्री के रूप में, ठीक है। खूबसूरत सा स्टोरी है, फील करने वाला स्टोरी है। तो आइए हम लोग पढ़ते हैं और समझते हैं क्या है the Solitary Reaper. तो सॉलिटरी का मतलब आप लोगों को पहले बता देना चाहता हूँ कि सॉलिटरी का मतलब होता है अकेली और रीपर, रीपर का मतलब होता है फसल काटने वाली। The Solitary Reaper का मतलब हुआ फसल काटने वाली एक लड़की। तो इस पोएम में, इस पोएम में पोएट ने एक यंग लड़की के बारे में, स्कॉटिश लड़की के बारे में बताया है। स्कॉटलैंड में रहने वाली एक लड़की है, ठीक है। पोएट स्कॉटलैंड घूमने को गए हैं और वहाँ पे पहाड़ियों के बीच में खेतों में उनको एक अकेली लड़की दिखाई देती है, वो फसल काटती है और एक गीत गाती है, ठीक है। तो उसके ही बारे में हम लोग लाइन बाय लाइन पढ़ेंगे और समझेंगे इसको अच्छे से, ठीक है। Behold her single in the field, yon solitary highland lass. Behold her मतलब देखो वो अकेली लड़की, सिंगल इन द फील्ड, वो अकेली लड़की खेत में है। Yon solitary highland lass, yon solitary highland lass, वो देखो अकेली पहाड़ी लड़की। हाईलैंड का मतलब क्या होता है? पहाड़ी, और लैस का मतलब होता है लड़की। यॉन यॉन्डर, ठीक है, वो अकेली लड़की, वो पहाड़ी अकेली लड़की। Reaping and singing by herself, stop here और gently pass. Reaping and singing by herself, reaping का मतलब होता है फसल की कटाई करना, और सिंगिंग तो आप लोग जानते हैं वो सिंगिंग कर रही है, गाना गा रही है, है ना। वो खेत में अकेली लड़की, पहाड़ी लड़की, वो खेत में क्या कर रही है? फसल की कटाई कर रही है और सिंगिंग भी कर रही है और गीत भी गा रही है। तो पोएट ऐसा कह रहे हैं कि स्टॉप here और जेंटली पास, यहाँ पे रुक जाओ और या फिर धीरे से यहाँ से निकल जाओ। मतलब पोएट कहना चाहते हैं कि उस लड़की को गाना गाते हुए डिस्टर्ब मत करो, या तो रुको या तो निकल जाओ, ठीक है। अलोन she cuts, अकेले वो फसल की कटाई करती है, एंड बाइंड्स द ग्रेन, और फिर काटने के बाद उसको बाइंड भी करती है, मतलब वो बांधती भी है, कट भी कर रही है फसल को और बांध भी रही है। And sings a melancholy strain, और साथ में वो जो गीत गा रही है वो दुख भरा एक गीत है। स्ट्रेन का मतलब गीत गाना, ठीक है, म्यूजिक, और मेलंकली का मतलब होता है सैड, दुख भरा। तो वो दुख भरा गीत गा रही है, फसल की कटाई और उसको बांध भी रही है। O listen for the vale profound is overflowing with the sound. O listen, सुनो, देखो, वेल प्रोफाउंड का मतलब वो जो वैली है, वेल का मतलब वैली, प्रोफाउंड मतलब डीप, तो डीप वैली की बात की जा रही है यहाँ पे। पूरा डीप वैली जो है वहाँ पे, पूरा घाटी जो है वो उस लड़की के आवाज़ से, उस लड़की के संगीत से गूंज उठा है। पूरा वादी, पूरा जो वैली है उसमें उस लड़की की जो आवाज़ है वो ओवरफ्लो हो रहा है, वो उस पूरे घाटी में उसका आवाज़ फैल रहा है, गूंज रहा है। तो वो कह रहे हैं, O listen for the vale profound is overflowing with the sound. तो उस लड़की की खूबसूरत आवाज़, उस लड़की की जो मधुर आवाज़ है वो पूरे घाटी में गूंज रहा है। No nightingale did ever chant more welcome notes to weary bands. No nightingale, अभी तक कोई भी नाइटिंगल, नाइटिंगल के बारे में तो आपको पता ही होगा कि नाइटिंगल एक पक्षी होती है और वो बहुत ही सुंदर गीत गाती है। तो कोई नाइट, और चैंट मतलब होता है गीत गाना, ठीक है, चैंट करना। नो नाइटिंगल, यहाँ पे चैंट का मतलब गीत गाना। No nightingale did ever chant, कोई नाइटिंगल अभी तक ऐसा गीत नहीं गाई होगी, मतलब कोई नाइटिंगल ऐसा गीत नहीं गाई होगी। वियरी बैंड्स का मतलब more welcome notes to weary bands. Weary bands का मतलब ग्रुप ऑफ पीपल, थके हुए लोग, ग्रुप ऑफ टायर्ड पीपल, है ना। Of travellers in some shady haunt, मतलब कोई छायादार जगह में, अमंग अरेबियन सैंड्स, और अरब के, अरब के डेजर्ट्स में, मतलब अरब के डेजर्ट्स में जब कोई थके हुए ट्रैवलर आते हैं, जब कोई थके हुए लोग, ग्रुप ऑफ पीपल आते हैं आराम करने के लिए, तो उस समय में कोई नाइटिंगल भी उनका वेलकम करने के लिए इतना सुंदर नहीं गाया होगा। कोई नाइटिंगल उन थके हुए ट्रैवलर्स का अरेबियन सैंड्स में, अरेबियन डेजर्ट्स में इतने अच्छे से गीत गाकर वेलकम नहीं किया होगा जितना कि ये लड़की सुंदर गा रही है। तो यहाँ पे नाइटिंगल से कंपेयर किया गया। A voice so thrilling never was heard in spring time from the cuckoo bird. तो एक ऐसा बर्ड जो है कुकू बर्ड, हम लोग जानते हैं वो सिंगिंग के लिए फेमस होता है कुकू बर्ड, कोयल जो है हम लोगों को तो पता ही है। A voice so thrilling never was heard, एक थ्रिलिंग वॉइस जो है, एक थ्रिलिंग वॉइस मतलब दिल को छू लेने वाला वॉइस, जो दिल को बेचैन कर दे, ऐसा वॉइस जो कुकू स्प्रिंग टाइम में भी नहीं गा पाती है, ठीक है, breaking the silence of the seas, जो कि कुकू का साउंड जो होता है वो समुद्र के सन्नाटे को भी तोड़ देती है। अमोंग द फारदेस्ट हेब्रिड्स, और हेब्रिड्स का मतलब है स्कॉटलैंड का कोई दूर दराज का आइलैंड, छोटा सा ज़मीन का टुकड़ा पानी के बीच में, है ना। तो वहाँ तक समुद्र के साइलेंट को तोड़ करके, समुद्र के सन्नाटा को तोड़ करके कुकू बर्ड का जो आवाज़ है वो वहाँ तक जाता है, आइलैंड तक जाता है। A voice so thrilling never was heard, एक ऐसा वॉइस जो सुना नहीं गया था स्प्रिंग टाइम में कुकू बर्ड के द्वारा भी, जो कि समुद्र का साइलेंस तोड़ते हुए, समुद्र का सन्नाटा तोड़ते हुए दूर के आइलैंड तक जा पहुँचे। तो उससे भी, उस कुक्कू बर्ड से भी सुंदर आवाज़ जो है इस Solitary Reaper का है, इस यंग गर्ल का है जो खेत में अकेली फसल की कटाई कर रही है और उसको बांध भी रही है। तो यहाँ पे कुक्कू बर्ड से भी Solitary Reaper, ये जो यंग गर्ल है, उसका कंपैरिजन किया गया कि नाइटिंगल भी जब एक बार नाइटिंगल का कंपेयर किया गया, एक बार कुकू बर्ड का, कि नाइटिंगल भी जब डेजर्ट में, अरेबियन डेजर्ट में थके हुए ट्रैवलर का welcome करती है गीत गा करके, तो वो भी इतना सुंदर नहीं गा पाती है। और स्प्रिंग के सीज़न में कुकू बर्ड जब समुद्र का साइलेंस तोड़ते हुए दूर दराज के आइलैंड तक उस आवाज़ को अपना पहुंचाती है, तो वो आवाज़ भी इतना सुंदर नहीं होता है जितना कि इस लड़की का आवाज़ है। I hope कि आपको ये समझ में आ रहा होगा। Will no one tell me what she sings, क्या कोई मुझे बताएगा नहीं कि ये क्या गा रही है? Perhaps the plaintive numbers flow, plaintive numbers मतलब कोई सैड सॉन्ग होगा। Perhaps the plaintive numbers flow, शायद कोई सैड सॉन्ग होगा। For old unhappy far off things, शायद कोई दुख भरा समय होगा, पुरानी कोई बातें होंगी, या कोई दुख भरा चीज़ होगा, या कोई कष्ट होगा उनको पुराने समय की बात के वजह से वो ऐसा दुख भरा गीत गा रही है। एंड बैटल्स लॉन्ग अगो, और is it some more humble lay familiar matter of today. और बोल रहे हैं कवि, पोएट यहाँ पे बोल रहे हैं कि या शायद कोई पुराने समय का कोई लड़ाई होगा जिसके वजह से इन्होंने, ये लड़की जो है अप, अपनों को खोई होगी, इनके अपने बिछड़ गए होंगे, शायद इसलिए ये दुख भरा गीत गा रही है, क्या पता। और is it some more hum humble lay, या फिर कोई ये नॉर्मल सॉन्ग है। हम्बल ले का मतलब कोई नॉर्मल सॉन्ग, आम मतलब जैसे हम लोग नॉर्मली कोई गीत गीत गुनगुनाते हैं, या फिर कोई ये एक नॉर्मल सॉन्ग है जो फैमिलियर मैटर, मतलब डेली का जो मैटर होता है, डेली का जो टेंशन, परेशानी, स्ट्रेस होता है, जो डे टू डे स्ट्रेस होता है, उसके वजह से ये गीत गा रही है, कोई नॉर्मल सॉन्ग ही होगा मे बी, मुझे तो समझ नहीं आ रहा। पोएट ऐसा कह रहे हैं कि या तो पुराने समय का कोई दुख भरा प्रॉब्लम होगा या कोई दुख होगा जिसके वजह से गा रही है, या फिर पुराने समय में कोई लड़ाई हुआ होगा जिसमें वो अपनों से बिछड़ गई है, अपने उनके बिछड़ गए हैं, या उसके लिए रो रही है, रो करके गाना गा रही है, मतलब सैड होकर के गा रही है, रो तो नहीं रही है एग्जैक्टली, सैड होकर के गाना गा रही है, या फिर कोई नॉर्मल गाना ही गा रही है, अपने स्ट्रेस को फ्री करने के लिए डेली जो डेली का जो स्ट्रेस होता है, डेली का जो टेंशन परेशानी, थोड़े बड़े घर में झगड़े होते हैं, डेली का जो होता है, तो उसके वजह से भी कोई नॉर्मल सॉन्ग होगा मे बी, ऐसा भी सोचा जा रहा है। से, सेम नेचुरल सॉरो, लॉस और पेन, या फिर कोई प्राकृतिक आपदा हुआ होगा या कुछ लॉस हुआ होगा, कोई दर्द होगा उनका, ठीक है, कोई डिजास्टर होगा, नेचुरल सॉरो जो बोल रहा है इसका मतलब। That has been and may be again, जो हुआ होगा पुराने समय में और शायद आगे भी होगा, शायद इसलिए ही वो ऐसा मेलंकली गीत गा रही है, ऐसा मेलंकली सैड सॉन्ग वो गुनगुना रही है। Whatever the theme, theme चाहे जो भी हो, द मेडन सैंग, मेडन मतलब वो लड़की, सैंग गाना गा रही है, वो गाई। Whatever the theme, theme चाहे जो भी हो, वो लड़की गाना गा रही है। As if her song could have no ending, ऐसा लग रहा है जैसे उसके सॉन्ग का कोई एंडिंग ही नहीं है, वो गाए ही जा रही है। I saw her singing at her work and over the sickle bending, I listened motionless and still. I saw her singing at her work, मैंने उसको गाते हुए देखा, वो काम कर रही है, साथ में गाना भी गा रही है। और over the sickle bending, sickle मतलब क्या होता है, जो हम लोग फसल काटते हैं खेतों में, ये घुमा हुआ इस तरह का हसुआ होता है, जिसको बोला जाता है लोकल में हसुआ, इस तरह से इससे फसल को काटा जाता है, इसको सिकल बोलते हैं। ये सिकल बेंडिंग, वो बेंड होकर के झुक करके वो फसल को कटाई कर रही है और गीत भी गा रही है। तो मैंने उसे देखा, पोएट ऐसा कह रहे हैं। I listen motionless and still, मैं मोशनलेस होकर के मतलब बिना हिले डुले चुपचाप एंड स्टिल, स्टिल होकर के उसका गीत को सुन रहा था जब वो अपने सिकल से कट कर रही थी फसल को। And as I mounted up the hill, जैसे ही मैं हिल के ऊपर चढ़ा, जैसे ही मैं पहाड़ों के ऊपर चढ़ता गया, the music in my heart I bore, ठीक है, long after it was heard no more, the music in my heart I bore. और वो जो म्यूज़िक था, जैसे ही मैं पहाड़ के ऊपर चढ़ता गया, वो जो म्यूज़िक था उस लड़की का, गीत था, संगीत था, वो मेरे दिल में समा गया। आई बोर, बोर का मतलब वो बोर नहीं है कि वो बोर हो जा रहा है, वो वाला बोर मत समझना, बोर बियर का हो गया बोर। तो वो अपने, अपने दिल पे, अपने हृदय में उस संगीत को समा करके वो पहाड़ के ऊपर चढ़ने लगा। Long after it was heard no more, फिर बाद में पोएम, पोएम का जो ये पोएट है, सॉरी, बाद में पोएट को ये जो म्यूज़िक है वो कभी सुनने को नहीं मिला, लेकिन पोएट ऐसा कह रहे हैं कि बहुत लंबे समय तक वो जो संगीत था, वो जो गीत था उस लड़की का, यंग लड़की का, उसके सीने में हमेशा वो फील कराते रहा, वो हमेशा उसके दिल में वो फील कराते रहा उस संगीत का, वो संगीत हमेशा उसके दिल में रहा, कभी वो गया नहीं, बहुत लंबे समय तक उसके दिल में रहा वो संगीत, ठीक है। फिर वो संगीत उसको सुनने को नहीं मिला, लेकिन उसके दिल में रह गया। तो ये पोएम यहाँ पे ख़त्म होता है। कैसा लगा आपको ये पोएम ज़रूर कमेंट करके बताइए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। लाइक करना मत भूलिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। ये पोएम यहाँ पे ख़त्म होता है और इसके बाद हम लोग क्वेश्चन आंसर्स को भी पढ़ेंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल नोटिफिकेशन ऑन कीजिए और फिर मिलते हैं कोई नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching, have a nice day.